नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। मैं विशाल गहलोत और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Mathematics lover. तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम लोग एक्सरसाइज टेन का क्वेश्चन नंबर नाइन सॉल्व करेंगे। तो जैसे क्वेश्चन नंबर नाइन आप देख रहे हैं दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ कि वाई स्क्वायर फिर ब्रैकेट में अंदर है x minus two a equal to x square into x minus a. ये हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। तो आइए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, इसका Asymptote निकालते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन लिखते हैं। तो जैसे कि देख सकते हो आप, मैंने यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ है, चूंकि y square into x minus two a equal to x square into x minus a. तो सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, वाई स्क्वायर का पहले हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे एक बार एक्स के साथ, उसके बाद फिर वाई स्क्वायर का मल्टीप्लिकेशन करेंगे एक बार टू ए के साथ, क्योंकि ये ब्रैकेट में अलग अलग दो अलग अलग टर्म है। तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनली आप सभी को पता है कि यहाँ पर एक्स इंटू वाई स्क्वायर बनेगा, माइनस का साइन होगा, two a into y square बनेगा, इक्वल टू साइन। सिमिलरली उसी तरह एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लिकेशन एक बार एक्स के साथ करेंगे और उसी तरह फिर ए के साथ करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो आप कि एक एक्स स्क्वायर यहाँ पर भी है और यहाँ पर कुछ नहीं तो पावर वन है, तो सेम बेस होने पावर ऐड होता है, तो यहाँ पर एक्स का क्यूब हो जाएगा, बीच में माइनस का साइन, यहाँ पर एक्स स्क्वायर इंटू ए हो जाएगा। अब जैसे कि देख रहे हैं कि ये दोनों टर्म हमारा आर एच एस में है, तो इसको ऑब्वियसली आर एच एस से एल एच एस में लाएंगे तो क्या होगा दोस्तों, साइन चेंज होगा, मतलब जो पॉजिटिव और नेगेटिव होगा, जो नेगेटिव हो पॉजिटिव हो जाएगा। तो जैसे कि देख सकते हैं अगला स्टेप में ये वाला टर्म जो कि एल एच एस में ऑलरेडी पहले से थे वो सेम टू सेम रहेंगे, उसमें नो चेंज होगा, सिर्फ ये माइनस एक्स जो एक्स क्यूब जो यहाँ पे है माइनस एक्स क्यूब बन जाएगा और प्लस एक्स स्क्वायर ए हमारा पॉजिटिव एक्स स्क्वायर ए बन जाएगा इक्वल टू जीरो। ये हमारा हो गया कंप्लीट है इक्वेशन, क्योंकि हम लोग आर एच एस से सारे टर्म को एल एच एस में हम लोग ने ले आया। अब जो दोस्तों इसमें क्या करते हैं दोस्तों हम लोग कि सबसे पहले हाईएस्ट डिग्री को हम लोग खोजते हैं, मतलब कि देखते हैं कि इसमें हाईएस्ट डिग्री कितना है। तो जैसे कि देख सकते होंगे आप, the highest degree of the curve is three. तो हाईएस्ट डिग्री इसका curve का कितना है दोस्तों, थ्री है। क्यों कैसे दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं कि आप सभी को पता है कि यहाँ पर भी कुछ नहीं तो ये वन छुपा है, तो पावर ऐड करेंगे तो टू और वन यहाँ थ्री हो जाएगा। इसका तो यहाँ पर सिर्फ वाई है तो ये वेरिएबल सिर्फ हाईएस्ट डिग्री इस, इस टर्म में टू है, और इसमें भी देखिए इसमें हाईएस्ट डिग्री थ्री है, तो मतलब कि सबसे हाईएस्ट डिग्री कितना आ रहा है तो थ्री आ रहा था, इसलिए इस curve का हाईएस्ट डिग्री थ्री हुआ। ये तो आप सभी को पता भी है कि इसको कैसे निकालते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि यहाँ पर एक्सपोनेंशियल रेडिकल्स वाले फॉर्मूले जो होते हैं सेम बेस होने पावर ऐड, उसको मतलब यूज कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूज हो जाएगा आप, क्योंकि यहाँ पे देखिए सेम बेस होने पर पावर ऐड होता है, जैसे कि यहाँ पे आप मैंने आपको बताया था उसी फॉर्मूले का यूज करके, लेकिन इसमें Asymptote का रूल होता है कि वेरिएबल्स के पावर को ऐड करते हैं, तो उस फॉर्म से या उस फॉर्मूले से उस मेथड से हमने इसे पावर को ऐड करके डिग्री हम लोगों ने चेक किया है इसको। तो आइए दोस्तों इसको आगे प्रोसीड करते हैं। तो जैसे कि देख सकते होंगे अगला स्टेप में हमारा हम लोग सबसे पहले हाईएस्ट डिग्री होता है, तो पहले उसको हम लोग अलग अलग जो हाईएस्ट डिग्री टर्म होता है उसको हम लोग लिख लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फाइव थ्री, तो हाईएस्ट डिग्री हमारा थ्री है, यहाँ पर फाइव एन लिखा था तो एन हमारा हाईएस्ट डिग्री को शो करता है, तो यहाँ पे एन के प्लेस पे थ्री होगा, हाईएस्ट डिग्री थ्री है, इसलिए five three equal to x into y square बीच में माइनस साइन, फिर एक्स क्यूब, क्योंकि हाईएस्ट डिग्री वाले टर्म यही दोनों है। उसके बाद यहाँ तो टू डिग्री वाला टर्म और यहाँ भी टू डिग्री वाला टर्म है, दोनों थ्री डिग्री वाला टर्म यहाँ पे है, तो इन दोनों को पहले रख ले, यहाँ पे रख लेते हैं।
उसके बाद फिर लिख लेते हैं, उसके बाद फिर क्या करते हैं दोस्तों, पुट करते हैं। तो पुट करते हैं क्या दोस्तों, x x equal to one, मतलब जहाँ जहाँ एक्स होता है उसको वहाँ पे वन वन पुट करते हैं, and y equal to m, और जहाँ वाई वाले टर्म होते हैं उसको एम पुट करते हैं। तो जब पुटिंग कर देंगे इस इक्वेशन में, मतलब एक्स इक्वल टू वन और वाई इक्वल टू एम, तो हमारा फाइनली जो फाइव थ्री एम है वो हमारा कैसा दिखेगा दोस्तों, एम स्क्वायर माइनस वन। ऐसा ही है दोस्तों, क्योंकि देखिए यहाँ पे वन पुट कीजिएगा तो वन, वाई के प्लेस में एम पुट किया तो एम स्क्वायर, तो एम स्क्वायर को वन के साथ मल्टीप्लाई कीजिएगा तो सिर्फ एम स्क्वायर होगा, बीच में माइनस का साइन, फिर वन यहाँ पर रखिएगा तो वन का क्यूब हो जाएगा, तो वन का क्यूब तो वन ही होगा। तो ये हमारा हो गया फाइनली पुटिंग करने के बाद एक्स और वाई के वैल्यूज यहाँ पे आ जाएगा हमारा क्या दोस्तों, phi three m equal to m square minus one, ये आ गया। अब क्या करते हैं दोस्तों, इसको इसमें से हम लोग एम के वैल्यूज निकालते हैं। इसका मतलब कि सेकेंड टर्म में हम लोग इस टर्म को जीरो से इक्वेट करवाते हैं, मतलब इस टर्म को। तो जब जीरो से इक्वेट कराएंगे तो नाउ लिखेंगे हम लोग क्या दोस्तों, इंप्लाई जेड का साइन देते हुए phi three m equal to zero, तभी हम लोग जीरो से इक्वेट करके एम के वैल्यूज फाइंड कर पाएंगे। तो जब पुट करके हम लोग लिखते हैं तो एम स्क्वायर माइनस वन, इसका वैल्यूज क्या निकाला हम लोग दोस्तों, एम स्क्वायर माइनस वन निकाला था हम लोगों ने, तो m square minus one equal to zero. अब यहाँ से क्या करेंगे, माइनस वन को ऑब्वियसली एल एच एस से आर एच एस में लेके जाएंगे तो पॉजिटिव वन बनेगा, और उसके बाद फिर अगला स्टेप इसलिए फिर यहाँ से स्क्वायर हटेगा तो रूट चढ़ेगा, तो रूट वन का रूट तो वन ही होता है, लेकिन दो वैल्यूज आते हैं और आप सभी को पता है कि रूट हटने पे एक पॉजिटिव और दूसरा नेगेटिव, मतलब एम के एम के दो वैल्यूज आ चुके हैं यहाँ पे, जैसे कि देख सकते हैं एक पॉजिटिव वन एक दूसरा नेगेटिव वन। उसके बाद फिर देखिए हमारा अगला स्टेप दोस्तों, हम लोग उससे क्या करते हैं अगला स्टेप में, चूंकि phi n minus one equal to x square a minus two a two a into y square, तो फाइव एन माइनस वन मतलब कि हमारा थर्ड स्टेप तो एन माइनस वन मतलब कि एन की हम हाईएस्ट डिग्री को शो करता है हमारे यहाँ पे, जैसे कि देख सकते हैं आप, तो हाईएस्ट डिग्री हमारा थ्री है तो थ्री में से वन घटेगा तो टू, मतलब टू डिग्री वाले टर्म को हम लोग थर्ड स्टेप में हम लोग लिखते हैं। तो टू डिग्री वाला टर्म जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर टू है, ये तो कॉन्स्टेंट है, इसको यूज नहीं करेंगे, सिर्फ वेरिएबल्स के डिग्री को चेक करते हैं। सिमिलरली उसी तरह यहाँ पर टू डिग्री वाला टर्म एक यहाँ पर है, तो इन दोनों को मैंने लिखा है। उसके बाद फिर अगला स्टेप में हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, इसमें भी एम में जैसे कि लिखा हुआ है, एम लिखा हुआ है, इसका मतलब इसको ये शो करता है दोस्तों कि जहां जहां एक्स है उसको प्लेस पे वन एंड जहां जहां वाई है उसके प्लेस पे एम, मतलब एक्स इक्वल्स टू वन और वाई इक्वल्स टू एम आपको पुट करना है। तो जब पुट करेंगे तो ऑब्वियसली यहाँ वन का स्क्वायर होगा इंटू ए, बीच में माइनस का साइन, फिर टू ए होगा, उसके बाद y equals to m put करेंगे तो एम का स्क्वायर हो जाएगा। तो फाइनली जो हमारा फाइव टू है वो क्या बनेगा दोस्तों, यहाँ पर वन का स्क्वायर तो वन ही होगा, तो ए के साथ मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ए होगा, बीच में माइनस का साइन, फिर टू है और एम स्क्वायर, तो मतलब ये हमारा जो फाइव टू टर्म है ये हमारा ये सॉल्व होकर के ये दे देगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे a minus two a into m square. उसके बाद फिर देखिए दोस्तों अगला स्टेप हम लोग को फाइव थ्री जो हाईएस्ट डिग्री होता है जो हम लोगों ने फाइंड कर चुका है, चूंकि phi three m equals to हमारा हाईएस्ट डिग्री क्या था दोस्तों, ये हमारा फोर्थ स्टेप है एम स्क्वायर माइनस वन। अब इसको क्या करते हैं हम लोग तो डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो डिफ्रेंशिएट करते हैं तो यहाँ पर जैसे देख सकते हो यहाँ पर डैश लगा हुआ है, तो इस डैश का मतलब यहाँ पर क्या है दोस्तों कि ये डिफ्रेंशिएट डिफरेंशियल ऑर्डर में है, मतलब इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया गया है, ये जो हमारा फंक्शन था। तो इसलिए phi three m equal to जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे एम, एम के रिस्पेक्ट में तो x to the power n वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो सिर्फ टू एम होगा, ये तो कांस्टेंट है, इसका डिफरेंशियल जीरो, तो सिर्फ यहाँ पे टू एम होगा। अब चूंकि सारे स्टेप हम लोग कंप्लीट कर लिए तो हम लोग क्या करते हैं इसके बाद दोस्तों देयरफॉर सी के वैल्यूज फाइंड करते हैं, तभी हम लोग को इक्वेशन मिलेगा। तो सी के वैल्यूज हम लोग क्या निकालते हैं दोस्तों, फॉर्मूला हमारा सी के वैल्यूज फाइंड करने का minus phi n minus one into m divide by phi n, मतलब कि फाइव एन डैश का phi, phi n dash m equal to, मतलब यहाँ पे जैसे कि फॉर्मूला आपको मैं आपको बता रहा हूँ कि phi n minus one into m, तो फाइव एन माइनस वन मतलब क्या है दोस्तों, सेकेंड डिग्री वाले, मतलब एन से एक, एन मतलब हाईएस्ट डिग्री से एक कम वाले डिग्री वाले यहाँ पे वैल्यू को पुट करेंगे। तो हाईएस्ट डिग्री से एम कम, एक कम वाले डिग्री का वैल्यू यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं आया हुआ हमारा फाइव टू, तो हाईएस्ट डिग्री थ्री था, थ्री में से वन घटेगा टू, तो टू डिग्री वाले यहाँ पर जो टर्म है उसमें जो एम के values x equals to one और वाई इक्वल्स टू एम जो हम लोगों ने पुट किया उस वैल्यू को हम लोग एन्यूमरेटर में पुट करते हैं। उसी तरह जो हाईएस्ट डिग्री है उसका डिफरेंशियल ऑर्डर हम लोग डिनोमिनेटर में पुट करते हैं और यहाँ माइनस का साइन रहता है। तो जैसे कि देख सकते होंगे आप यहाँ पे सारे वैल्यूज हम लोगों ने पुट किया। अब जब पुट करने के बाद फिर फाइनली क्या होगा दोस्तों, न्यूमरेटर वाला पार्ट हमारा कुछ ऐसा दिखेगा, डिनोमिनेटर वाला पार्ट हमारा कुछ ऐसा दिखेगा। उसके बाद देखिए हमारा अगला स्टेप। तो फाइनली जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते होंगे दोस्तों, सी इक्वल्स टू क्या होगा, two m square minus a होगा डिवाइड बाय टू एम होगा, क्योंकि बाहर माइनस था तो मल्टीप्लाई होगा, तो जो नेगेटिव था वो पॉजिटिव बनेगा, जो पॉजिटिव था वो नेगेटिव बनेगा। तो यहाँ पर देख सकते होंगे आप, ये हमारा नेगेटिव ऑलरेडी तो पहले से था तो ये पॉजिटिव बन चुका है, और ये हमारा पॉजिटिव था तो नेगेटिव बन चुका है, डिवाइड बाय टू एम। अब ये तो कुछ कॉमन तो लेंगे आप, सिर्फ तो ए कॉमन ले सकते हैं, तो बात फिर वही होगा। तो इसीलिए आप क्या करेंगे दोस्तों, सी के वैल्यूज तो आपको अब यहाँ पर क्या करेंगे, व्हेन सी के वैल्यूज है लेकिन हम लोगों ने एम के वैल्यूज भी फाइंड कर चुके हैं, इसलिए उस वैल्यू को पुट करके यहाँ से सी का कुछ प्रॉपर वैल्यू हम लोगों ने फाइंड करेंगे। तो जैसे कि देख सकते हैं व्हेन जब एम का वैल्यू हम लोग वन रखते हैं, चूंकि एम के दो वैल्यूज हम लोगों ने फाइंड किया, एम इक्वल्स टू वन और दूसरा m equals to minus one, दो values positive one minus one. तो पहले माइनस प्लस प्लस वन को पुट करते हैं तो, तो पहले वैल्यू के लिए यहाँ पर सी वन लिख दिया ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो जहाँ जहाँ एम है वहाँ पर वन पुट करेंगे तो ऑब्वियसली यहाँ पर जैसे देख सकते हो वन पुट करने के बाद हमारा जो फाइनली फॉर्म आएगा सी वन क्या आएगा दोस्तों, ए बाई टू आएगा, जैसे कि यहाँ पर देख सकते होंगे आप। ठीक उसी तरह अगेन जब एम के वैल्यू को मतलब एम का जो दूसरा वैल्यू है माइनस वन है, इसको पुट करेंगे तो हमारा सी टू क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं माइनस वन का स्क्वायर होगा minus a divide by two into नीचे डिनोमिनेटर में माइनस वन होगा, तो मल्टीप्लाई यहाँ पर माइनस टू होगा और यहाँ पर टू ए माइनस ए तो घटेगा तो ए बाई टू, लेकिन किसमें आएगा दोस्तों, नेगेटिव आएगा। मतलब जब एम के वैल्यू पॉजिटिव वन को जब पुट किया तो ए बाई टू पॉजिटिव में आया था, सी वन जो हमारा पहला था, पहला value m equal to one था, तब जब m equal to minus one था तो सी टू जो हमारा सेकंड वैल्यू था वह माइनस ए बाई टू, ये दो टर्म आया था। तो अब इसी तरह क्या करेंगे दोस्तों, देयरफॉर जो हमारा इक्वेशन ऑफ लाइन है वो क्या होता है तो आप सभी को पता है y equal to m x plus c होता है, लेकिन पहले वैल्यू के लिए, पहले वैल्यू के मतलब कि एम इक्वल टू वन, तो इसका सी वन भी लेंगे, इसलिए यहाँ पे मैंने सी वन लिया ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो y इक्वल टू एम का वैल्यू जब वन था, मतलब एम का वैल्यू जब हम लोगों ने वन लिया था तब सी वन का वैल्यू क्या था, ए बाई टू आया था। तो सारे वैल्यूज को पुट करने के बाद y इक्वल टू यहाँ पर एक्स है और ए प्लस टू, मतलब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कीजिएगा, आप एलसीएम वगैरह लीजिएगा, तो इसलिए यहाँ पर जो आपको इक्वेशन दिख रहा है सेम टू सेम ये इक्वेशन आएगा टू वाई इक्वल टू। अगर आपको कंफ्यूजन लग रहा हो तो आप जाकर रफ में चेक कर सकते हैं, या फिर देखिए अभी हम आपको देखिए यहाँ पर मैंने कैसे इसको किया, y इक्वल्स टू यहाँ एक्स के वन के साथ मल्टीप्लाई किया तो एक्स बीच में प्लस का साइन, यहाँ ए बाई टू होगा फिर यहाँ पर कुछ नहीं तो वन है, तो इसलिए एलसीएम लीजिएगा तो यहाँ पर टू होगा, तो यहाँ finally two x plus a हो जाएगा। यहाँ तो वाई था तो मल्टीप्लाई होगा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो two y equals to two x plus a होगा। जैसे कि देख सकते होंगे आप टू एक्स प्लस ए आ चुका है यहाँ पर, और इन टर्म को आर एच एस से एल एच एस में लाएगा तो साइन नेगेटिव होगा, जो कि यही टर्म बनेगा। तो ये हमारा हो गया पहला इक्वेशन। ठीक उसी तरह अगेन हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, y equals to m x plus c two, मतलब दूसरे वैल्यूज के लिए, तो दूसरे वैल्यूज के लिए एम, एम की वैल्यू क्या था दोस्तों, माइनस वन था, तो सी टू हमारा माइनस ए बाई टू आया था। सिंपली ठीक उसी तरह इसको भी इसी ढंग से सिंप्लीफाई आप कीजिएगा रफ में जाकर के, तो आपको जो वैल्यू इक्वेशन का मिलेगा two x plus two y plus a equal to zero, मतलब ये हमारा एक दूसरा इक्वेशन मिलेगा। तो हम लोगों ने दो इक्वेशन फाइंड कर लिया, लेकिन दोस्तों हमारा हाईएस्ट डिग्री थ्री आया था दोस्तों एम इक्वल्स टू, जैसे कि मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो हाईएस्ट डिग्री हमारा कर्व का कितना था, थ्री था, तो थ्री था तो इसका मतलब क्या है दोस्तों कि हमारा थ्री इक्वेशन आना चाहिए, लेकिन इक्वेशन तो हमारा टू आया, इसलिए आप पैरेलल थ्योरम का यूज करके यहाँ पर क्या करेंगे, एक और इक्वेशन फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर पैरेलल थ्योरम का हमने यूज किया, जैसे कि देख सकते हैं नाउ, तो जब पैरेलल थ्योरम का यूज करेंगे दोस्तों तो वहाँ पर फाइनली लिख सकते हैं हम लोग नाउ, चूंकि the coefficient of highest power in y term, तो, तो दोस्तों पैरेलल थ्योरम में क्या है कि हाई वाई एक्सिस जो हमारा वाई टर्म है उस पर हाईएस्ट पावर है, तो हाईएस्ट पावर यहाँ पर टू लिखा हुआ है, जैसे कि देख सकते होंगे आप, क्योंकि हमारा जो curve का इक्वेशन दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते होंगे आप, तो यहाँ पे y का ही हाईएस्ट पावर दिया हुआ है ना, तो x का दिया नहीं हुआ, इसलिए पैरेलल थ्योरम में हम लोग सिर्फ y term वाले की y वाले टर्म को ही यूज करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते होंगे, यहाँ पे देख सकते होंगे दोस्तों, क्योंकि ऐसा वेरिएबल फिर कहीं और नहीं है एक्स वाई वाले। अगर एक्स में यहाँ पर पावर थ्री रहता तो हम लोग एक्स कोफिशिएंट की बात करते हैं, लेकिन यहाँ पे हाईएस्ट पावर वाई टर्म वाले पे है, इसलिए वाई कोफिशिएंट की बात करेंगे। तो coefficient of highest power in y term is, तो कितना है दोस्तों, x y square minus two a y square. तो मैं आपको ये भी बता देता हूँ दोस्तों कि वाई स्क्वायर वाले कोफिशिएंट, तो जहाँ जिस जिस टर्म में वाई, वाई वाले पावर होते हैं उनको भी हम लोग ले लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक और टर्म है टू ए वाई स्क्वायर, मतलब इसमें भी वाई वाले टर्म है, इसलिए इसको भी हम लोगों ने ले लिया। और यहाँ से सिंपली उसके बाद सिंप्लीफाई कर देंगे इसको, तो मतलब वाई, वाई स्क्वायर हमारा कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से वाई स्क्वायर को कॉमन ले लेंगे, अंदर में सिर्फ एक्स माइनस टू ए बचेगा इक्वल टू जीरो। ये हमारा जीरो इधर डिवाइड में आएगा तो हमारा जीरो बनेगा, एक्स माइनस टू ए बनेगा। तो ये हमारा बन गया दूसरा इक्वेशन। आप चाहे तो उसको उधर ले जाइएगा तो x equal to two a बनेगा, या फिर इसको रहने दीजिए, यही हमारा इक्वेशन बन गया। तो इसलिए आप लिख सकते हैं the equation of asymptote parallel to y axis will be क्या है दोस्तों, जो पैरेलल है वाई एक्सिस के एक्स माइनस टू ए, ये हमारा इक्वेशन है। तो फाइनली हेंस दे करके आप आंसर लिख सकते हैं क्या दोस्तों कि हमारे जो तीनों इक्वेशन है, तीनों Asymptote है, क्या क्या है दोस्तों, two y minus two x minus a equal to zero, दूसरा है two x plus two y plus a equal to zero, and जो थर्ड इक्वेशन अभी हम लोगों ने पैरेलल थ्योरम से फाइंड किया वो क्या है दोस्तों, x minus two a equal to zero. तो ये हमारा क्योंकि हाईएस्ट डिग्री थ्री था तो हमारा इक्वेशन में थ्री यहाँ पे आ चुका है, तो ये हो गया हमारा आंसर दोस्तों। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक video Ko like करें, share करें और चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं आप सभी के लिए ऐसे ही मैथ के सोल्यूशन वीडियो लाता रहता हूँ। अगर आपको किसी भी तरह का डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में मैसेज जरूर कीजिएगा दोस्तों। video dekhney ke liye आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।